गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं हिमांशु राज श्रीवास्तव आपके अपने YouTube channel Sudhakar sir classes पे आपका स्वागत करता हूँ। बायो का लेक्चर चल रहा है, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए क्या कह रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है name the causative agent of the disease kala azar. एक डिजीज़ होती है काला आज़ार, जिसमें क्या होता है, ड्राई स्किन वगैरह हो जाती है, फीवर आता है, वेट लूज हो जाता है। तो वो बीमारी किस चीज़ की वजह से फैलती है, यानी उसका एजेंट कौन है। एजेंट मीन्स उसको कैरी कौन कर रहा है, कौन ले जा रहा है। जिसको बीमारी हो रही है तो वहाँ तक पहुँच रही ना, तो किसी रीज़न से पहुँच रही है, तो उसी एजेंट का नाम बताना है। दूसरा क्वेश्चन उसमें कह रहा है it mode of asexual reproduction. ठीक, चलो देखते हैं क्या आंसर इसका है। तो आंसर हमारा कह रहा है causative agent of disease kala azar कौन है, लीसिमिनिया। ठीक, और ये क्या करता है, it reproduce asexually. ठीक, एसेक्सुअली तो कर ही रहा, क्वेश्चन में बोला ही गया है, पर एसेक्सुअली का कौन सा मेथड है, तो मेथड है बाइनरी फिजन। ठीक, जिसमें क्या हो रही है, डॉटर सेल्स कितने, कितनी डॉटर सेल्स बनेंगी, दो। इसका मतलब एक सेल ने क्या किया, डिवाइड कर दिया दो में, और वो किस मेथड का है, एसेक्सुअल का एक टाइप है बाइनरी फिजन, और वो किसमें हो रहा है, काला आजार के एजेंट में। ठीक है, चलो देखें नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है। Question number two says list four modes of asexual reproduction other than fission in the living organism. अभी हम लोगों ने बात किया कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो रिप्रोडक्शन हो रहा था वो एसेक्सुअली का बाइनरी फिजन। यहाँ पे क्या कह रहा है कि फिजन को छोड़ के आपको बताना है फोर मेथड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के। चलो देखें क्या है वो। देखो पहला क्या दिख रहा है, पहला दिख रहा है बडिंग। पहला क्या हो रहा है, बडिंग। बडिंग में क्या होती है, ग्रोथ हो जाती है, आउट ग्रोथ इस तरह से। फिर बाद में ये पेरेंट सेल से अलग होके अपना खुद का आ, पूरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बना लेगा। स्पोर फॉर्मेशन में क्या होगा, स्पोर्स बनेंगे छोटे छोटे, और फिर क्या करेंगे, कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनाएंगे। रीजनरेशन में क्या होता है, रीजनरेशन में जैसे कोई पार्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है उसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर दिया या कट गया ये, ठीक, इस तरह से देखो एक ये बन गया, एक ये, एक ये, और फिर ये तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे, कंप्लीट ऑर्गेनिज्म में पूरी तरह से कन्वर्ट हो जाएंगे। और फिर फ्रेगमेंटेशन में क्या हो रहा है, देखो फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है, जब एक मैच्योर ऑर्गेनिज्म एक लेंथ के बाद क्या हो जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा, दो पार्टिकल्स में डिवाइड हो जाएगा, और फिर ये क्या करेगा, रिप्रोड्यूस करेगा और नया ऑर्गेनिज्म बनाएगा। तो इसको कहते हैं फ्रेगमेंटेशन। जैसे स्पायरोगैरा में हम लोगों ने पढ़ा था ना, वही चीज़। तो फिजन एक हो गया, तो यहाँ पे हमको फिजन के अलावा बताना था, ठीक। फिजन तो हो ही गया, एक बडिंग हो गया, स्पोर फॉर्मेशन हो गया, रीजनरेशन हो गया और फ्रेगमेंटेशन। ये सब क्या है? ये सब है रिप्रोडक्शन के टाइप। और किस रिप्रोडक्शन के टाइप है? तो ये है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइप, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो एक फिगर बना हुआ है। फिगर से आप पहचान ले रहे होगे कि ये फिगर किसका है, ये फिगर है हाइड्रा का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हाइड्रा में जो बडिंग होती है और वो न्यू ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जाती है, उसी को आपको डिनोट करना था। तो चलो देखो क्या है फिगर में, देखो कैसे चीज़ें हुई हैं, वही देखो। यहाँ पे देखो जो ये वाला हाइड्रा है नंबर वन वाला, ये क्या है? एक पेरेंट सेल है, ठीक। पेरेंट सेल में क्या है देखो लिखा हुआ है पेरेंट हाइड्रा, उसके बाद इसमें टेंटिकल्स भी है, माउथ भी है। अब ये क्या कर रहा है देखो, ग्रो कर रहा है, एक एक्सटर्नल ग्रोथ आ गई यहाँ पे, ये देखो बड आ गई, इसी को क्या कहते हैं बड। अब ये धीरे धीरे क्या करेगी, ग्रो कर रही है। ग्रो करने के बाद देखो इसमें भी टेंटिकल्स, माउथ वगैरह आ गए। अब यानी कि ये बड क्या हो गई, मैच्योर हो गई, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, आउट ग्रोथ आया सेकंड वाले में, थर्ड वाले में क्या हो गया, वो और ग्रोथ कर लिया, मैच्योर हो गया। और फोर्थ वाले में क्या हो रहा है, वहाँ पेरेंट सेल से बड अलग हो गई, मैच्योर बड अलग हो गई पेरेंट सेल से। और जब पेरेंट सेल से अलग हुई तो अब वो क्या बन जाएगी, न्यू हाइड्रा फॉर्म करेगी। इस तरह से हाइड्रा में बडिंग होती है। तो बडिंग का मतलब हम लोगों ने क्या समझा था, देखो बडिंग का मतलब हम लोगों ने समझा ही था ना कि आउट ग्रोथ होती है। तो फर्स्ट वाले फिगर में आपको क्या दिखा, एक पेरेंट सेल दिखा दिया गया, ये एक हाइड्रा पेरेंट सेल है। उसके बाद देखो इसमें बड आ गई यहाँ पे, फिर बड ने क्या किया, अपने अंदर इम्प्रूव किया सेल डिवीज़न के थ्रू और एक मैच्योर बड बन गई। मैच्योर बड क्या करती है, पेरेंट सेल से अलग हो जाती है और पेरेंट सेल से अलग होने के बाद देखो यहाँ पे क्या हो रही है, न्यू हाइड्रा फॉर्म कर रही है, ठीक है। चलो I hope ये फिगर आपको समझ में आया होगा। हाइड्रा में बडिंग हो गई। चलो क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है list two advantage of vegetative reproduction process in the case of orange plant. Orange plant में आपको क्या करना है, बताना है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का फायदा, एडवांटेज मीन्स फायदा। चलो देखें क्या कह रहा है यहाँ पे। ऑरेंज सबने खाया होगा ना, तो चलो उसी के बारे में हम लोग यहाँ जानते भी। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का मतलब आप लोगों ने जानना है चैप्टर में अच्छी तरीके से कि जब कोई भी वेजिटेटिव पार्ट, चाहे रूट हो, चाहे स्टेम हो, चाहे लीफ हो, वो एक नया ऑर्गेनिज्म बनाएगा तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। और यहाँ पे किस प्लांट की बात हो रही है? ऑरेंज प्लांट की बात हो रही है। तो चलो देखो क्या कह रहा है, the new plant produced by vegetative propagation will be exactly like the parent. Parent की बिल्कुल कॉपी होगा वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में, क्योंकि ये एसेक्सुअली रिप्रोडक्शन हो रहा है तो उसमें किसी भी तरह का क्या होगा, वेरिएशन ज़्यादा दिखेगा नहीं। ठीक है, चलो अब आगे देखो क्या कह रहा है, therefore any desirable features of the parent cell will be replicate in the new plant. तो जो भी पेरेंट सेल में क्वालिटीज़ हैं वो किसमें जाएंगी, नई जनरेशन में जाएगी। पहला पॉइंट हो गया। फिर सेकंड में देखो क्या कह रहा है, the orange plants that have lost the capacity of produce, produce करने की कैपेसिटी वो खो देता है, seed can also be propagated. तो फिर सीड से भी उसको क्या किया जा सकता है, प्रोपोगेटेड, यानी कि नया प्लांट बनाया जा सकता है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। यहाँ पे देखो फिर रिप्रोडक्शन से ही जुड़ा हुआ है क्वेश्चन, और यहाँ पे बात हो रही है स्पोर फॉर्म, स्पोर फॉर्मेशन की। Name an organism which reproduce by spore formation. List three conditions, favourable condition की बात हो रही है यहाँ पे for spores to germinate and grow. देखो जब तक कि कंडीशन हमारे अकॉर्डिंग नहीं होती तो क्या करते हैं, तब तक रिप्रोडक्शन नहीं करते ये लोग। तो स्पोर फॉर्मेशन, स्पोर का फॉर्मेशन हो जाता है, फिर जैसी कंडीशन होती है फिर वो क्या करते हैं, ग्रो करने लगते हैं। तो वही आपको बताना है कि वो कंडीशंस क्या-क्या हैं और कितनी कंडीशंस बतानी है आपको, थ्री कंडीशन। ठीक, चलो देखो तो राइजोपस, पहली चीज़ तो जान लो कि स्पोर फॉर्मेशन का एग्जाम्पल में कहा गया राइजोपस। राइजोपस क्या करता है, किस मेथड के थ्रू रिप्रोडक्शन कर रहा है, स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू रिप्रोडक्शन कर रहा है। उसके बाद देखो कंडीशन आपसे पूछी थी, तो थ्री कंडीशंस क्या हैं जो इनको क्या करेंगी, सूट करेंगी। तो पहला क्या है, मॉइस्चर, मॉइस्चर होना चाहिए वहाँ पे, ठीक, नमी वगैरह। फिर सुटेबल टेम्परेचर, जितने टेम्परेचर पे ये सर्वाइव कर सकते हैं, जितने टेम्परेचर की नीड इनको होती है। जैसे हम आप एक फिक्स टेम्परेचर पे ही अपने काम को कर सकते हैं, उससे कम या बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और फूड, फूड तो सबके लिए भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, फूड मीन्स न्यूट्रिशन। तो ये चीज़ें क्या है, उसको फूड वहाँ पे एनफ क्वांटिटी में मिलना चाहिए, टेम्परेचर उनके अकॉर्डिंग होना चाहिए, सुटेबल टेम्परेचर होना चाहिए, एक फिक्स टेम्परेचर होता है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए, और साथ में मॉइस्चर भी वहाँ पे होना चाहिए। तब क्या करेंगे, राइजोपस स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू अपना रिप्रोडक्शन इजी वे में कर लेंगे, क्योंकि कंडीशन उनके अकॉर्डिंग है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है हमारा, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है in the context of reproduction species state the main, क्या चीज़ करना है, डिफरेंसेस बिटवीन, किसमें डिफरेंसेस करना है आपको, बिटवीन फिजन, ठीक। फिजन क्या होता है, फिजन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक टाइप है और फ्रेगमेंटेशन भी क्या है, एक टाइप है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। यहाँ पे आपको फिजन और फ्रेगमेंटेशन में क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है, ठीक है। तो चलो देखो क्या क्या लिखा है यहाँ पे। पहले हम लोग पढ़ लेते हैं फिजन का फर्स्ट पॉइंट। फिजन का फर्स्ट पॉइंट आपका कह रहा है अकर्स इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। क्या कर रहा है ये, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में हो रहा है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स का मतलब है जिनके अंदर केवल और केवल एक ही सेल है, उसी से वो सारा काम कर रहा है। और फ्रेगमेंटेशन में देखो क्या लिखा हुआ है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स, यानी कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में फ्रेगमेंटेशन हो रहा है। फिजन किस में हो रहा है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में हो रहा है। फ्रेगमेंटेशन किसमें हो रहा है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में हो रहा है, ठीक। फर्स्ट पॉइंट क्लियर, बहुत ईजी है। सेकंड पॉइंट देखो क्या कह रहा है, body of organism divides by mitotic division into two और मोर डॉटर सेल्स। जानते हो आप लोग कि फिजन क्या होता है, दो टाइप का होता है, एक मल्टीपल फिजन होता है और एक क्या होता है, बाइनरी फिजन होता है। तो एक में क्या होता है, एक फिजन में क्या हो रहा है, दो डॉटर सेल में क्या हो जा रहा है, कन्वर्ट हो जा रहा है, ठीक। तो ये हो गया हमारा क्या, बाइनरी फिजन। और एक में क्या होता है, ज़्यादा बनती है कि नहीं सेल्स, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है, एग्जाम्पल दिया हुआ है लिस्मेनिया। उसके बाद देखो सेकंड पॉइंट इसमें क्या लिखा हुआ है, फ्रेगमेंटेशन में, फ्रेगमेंटेशन में लिखा हुआ है body of the organism split, क्या होगी, वन और मोर फ्रेगमेंट्स में, दो या दो से ज़्यादा फ्रेगमेंट्स में क्या हो जाएगी, वो टूट जाएगी। और टूटने के बाद जो फ्रेगमेंट होंगे वो क्या करेंगे, कंप्लीट ऑर्गेनिज्म को बनाएँगे। और इसका एग्जाम्पल क्या है, स्पाइरोगाइरा, ठीक है। स्पाइरोगाइरा क्या करता था, यही तो कर रहा था, वो अपने एक मैच्योर होने के बाद दो पार्ट बना रहा था और यही दो पार्ट क्या कर रहे थे, इंडिविजुअली कंप्लीट ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जा रहे थे। तो इस तरह से फ्रेगमेंटेशन के थ्रू स्पाइरोगाइरा क्या करते हैं, अपना रिप्रोडक्शन का प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं हम लोग क्या कह रहा है। यहाँ पे देखो फिर से एक फिगर आ गया है, फिगर को ध्यान से समझना, सारे क्वेश्चन किससे थे, रिप्रोडक्शन टॉपिक से रिलेटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। चलो देखो क्या कह रहा है इसमें, Explain the process of regeneration in planaria. Planaria में रीजनरेशन को आपको बताना है, दिखाना है, इसके थ्रू, फिगर के थ्रू भी दिखा सकते हैं और लिखा हुआ भी है। तो फिर उसके बाद क्या कह रहा है, how is this process different from reproduction. ये रिप्रोडक्शन से कैसे अलग है थोड़ा सा, उसको हम लोग देखते हैं। चलो क्या कह रहा है देखो, Planaria possesses great power of regeneration. Planaria देखो इस तरह से होता है, देखो ये फिगर बना हुआ है प्लेनेरिया का, ठीक। ये क्या कर रहा है, रीजनरेशन की कैपेसिटी इसके अंदर होती है। प्लेनेरिया की दिक्कत क्या है, इनको कट करना पड़ता है या कट हो जाए किसी न किसी रीज़न से, तभी ये रिप्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, somehow gets cut into number of pieces, किसी भी तरह से वो कट हो जाए कई पीसेस में। देखो यहाँ टुकड़ों में बढ़ गए कि नहीं, एक प्लेनेरिया था वो तीन टुकड़ों में बढ़ गया, यानी इसको क्या कर दिया, कट कर दिया गया। Then each body piece can degenerate into a complete planaria. और देखो ये सारे के सारे पार्टिकल्स बाद में क्या बन गए, प्लेनेरिया बन गए कि नहीं, कंप्लीट प्लेनेरिया बन गए। By growing all the missing part, this is shown in the following figure. और इसी तरह से क्या कर दिया गया है, आपका फिगर के थ्रू रीजनरेशन को दिखा दिया गया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है हमारा, question number eight, list two common signs of sexual maturation in boys and girls. ठीक, क्वेश्चन का मतलब समझ गए, जब मैच्योरेशन होता है, चेंजेस आते हैं बॉडी में, तो क्या-क्या होता है, तो बॉयज़ और गर्ल्स में क्या होता है, कॉमन होता है। चलो देखो क्या लिखा हुआ है, growth of public pubic hair and extra hair in the armpits. कुछ एक्स्ट्रा हेयर्स आ जाते हैं कई जगहों पे, ठीक है, वो है हमारे बॉडी पार्ट्स पे आ जाते हैं हेयर्स। फिर सेकंड पॉइंट क्या है, development of oily skin and pimples. जब हम लोग एज हम लोगों की बढ़ती है, एडल्ट्स की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, तो हमारी स्किन थोड़ी सी ऑयली हो जाती है, पिंपल्स वगैरह की कंप्लेंट्स भी आना शुरू हो जाती है। तो ये क्या है, ये दोनों चीज़ कॉमन है, किसमें, बॉयज़ में भी आपको दिखेगा, गर्ल्स में भी दिखेगा। तो यही चीज़ है इसका आंसर। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो क्या कह रहा है, which contraceptive method changes the hormonal balance of the body.
कौन सा ऐसा मेथड है जो क्या कर रहा है, हार्मोनल बैलेंस को चेंज कर रहा है। ठीक, चलो देखो क्या कर रहा है, तो कौन सा ऐसा है मेथड है कॉन्ट्रासेप्टिव का, केमिकल। केमिकल का यूज़ करने से क्या हो रहा है, hormonal balance of the body change हो जा रहा है। ठीक है, किसी भी तरह का केमिकल यूज़ करेंगे तो जाहिर सी बात है बॉडी में कुछ ना कुछ चेंज आएगा। भाई हार्मोन भी तो एक टाइप के केमिकल है, तो कुछ ना कुछ चेंजेस कर ही देगा दूसरा हार्मोन या दूसरा केमिकल बॉडी में जब पहुंचेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं हम लोग क्या कह रहा है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, what are all organism called which bear both, क्या चीज देखो, both the sex organs, sex organs की बात हो रही है, सेम इंडिविजुअल, यानी कि मेल और फीमेल एक ही इंडिविजुअल में प्रेजेंट हो। और आपको साथ में क्या करना है, give one example of such organism, और आपको एक एग्जाम्पल भी देना है ऐसे ऑर्गेनिज्म का जिसमें मेल और फीमेल एक ही में हो और उसे कहेंगे क्या, ये बात हो रही है यहाँ पे। तो चलो देखो, organism which bear both male and female sex organ, जो मेल और फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन्स को कंटेन किया हुआ है, बियर किया हुआ है, उसे हम लोग कहते हैं बाइसेक्सुअल। ठीक है, अब देखो इस क्वेश्चन को सिंपल लैंग्वेज में भी आपसे पूछा जा सकता था कि व्हाट इज बाइसेक्सुअल, लेकिन इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके आपके सामने डाला गया, क्या, what are all organism called which bear both sex organs. ठीक, तो यहाँ पे आपको समझना है बोथ का मीन्स मेल और फीमेल दोनों की बात हो रही है, उसे हम लोग कहते हैं बाइसेक्सुअल। बाइसेक्सुअल में क्या होगा, मेल भी होगा एक ही बॉडी पार्ट में और उसी में आपको फीमेल ऑर्गन भी मिलेंगे। ठीक है, अब एग्जाम्पल किसकी बात हो रही है, हिबिस्कस की। हिबिस्कस फ्लावर देखा है ना, हिंदी में बोलते हैं गुड़हल, सबने देखा है, उसमें मेल और फीमेल दोनों होता है। ठीक, अर्थवॉर्म देखा है, उसमें भी मेल फीमेल दोनों होता है। तो इसलिए इस टाइप के ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या बोलते हैं, बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म। ठीक है, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर लाइक जरूर कीजिए। Thank you students.